दोस्तो स्वागत है आपका दिवशल इफेक्ट्स में भारत में नाग कुल और नागों के रहस्य को सुलजाना अत्यन्त ही कठिन है क्या पहले सर्फ मानव होते थे या सर्फ जातियों के नाम के आधार पर ही मानव की जातियों का निर्माण हुआ कुछ भी हो लेकिन यह तो तैह है कि सभी नाग प्रजातियां भगवान शिव की भक्त थी उनका धर्म भी शेव धर्म था वासुकी भगवान शिव के पर्म भक्त थे माना जाता है कि नाग जाती के लोगों ने ही सरव प्रथम शिवलिन की पूजा के प्रचलन प्रारंब किया था वासुकी की भक्ती से प्रसंद होकर ही भगवान शिव ने उन्हें अपने गणों में शामिल कर लिया था वासुकी को नाग लोग का राजा माना गया है समद्र मन्थन के समय वासुकी नाग को ही रसी के रूप में परवत के चारों लपेट कर मन्थन किया गया था जिसके चलते उनकी संपूर देह लहुलुहान हो गई थी जब भगवान श्रीकृष्ण को कंस की जेल से चुपचाक वासुदेव उन्हें गोकुल ले जा रहे थे तब रास्ते में वारिश के चलते यमुना के उफान से वासुकी नाग ने ही भगवान कृष्ण की रच्चा की थी वासुकी ने ही कुन्ती पुत्र भीम को दस हजार हातियों के बल प्राप्ति का वरदान दिया था वासुकी के सिर पर ही नाग मड़ी होती है पुराणों के अनुसार सभी नागों की उत्पत्ती रशी कश्यप की पत्नी से हुई थी जिसमें से प्रमुख नाग थे शेशनाग, वासुकी, तकचक, करकोटक, पदम, महापदम, शंख, पिंगला और कुलिक शेशनाग, वासुकी, तकचक, करकोटक और किंगला इन पांच नागों के कुल के लोगों का ही भारत में वर्चस हो था यह सभी कशिप वंशी थे इनहीं से नागवंश चला नागवंशा वलियों में शेश नाग को नागों का प्रथम राजा माना जाता है शेश नाग को ही अनंत नाम से भी जाना जाता है इसी प्रकार आगे चलकर शेश नाग के बाद वासुकी हुए वासुकी ने भगवान शिव की सेवा में निक्त होना सुईकार किया वासुकी का कैलाश परवत के पास ही राज्य था और मानिता है कि तक्छक ने ही तक्छ शिला बसाकर अपने नाम से तक्छक पुल चलाया था इन तीनों की गाथाएं प्राणों में पाई जाती हैं कांगडा, कुलू वा कश्मीर सहित अन्य पहाड़ी इलाकों में नाग गामुडों की एक जाती आज भी मौजूद है महाभारत काल में पूरे भारत वर्ष में नागा जातियों के समूर फैले हुए थे विशेस तोर पर कैलाश परवत से सटे हुए इलाकों से असम, मनिपुर, नागा लेंड आदी तक इनका प्रभुत्व था ये लोग सर्फ पूजक होने के कारण नागवंशी कहलाई कुछ विद्वान मानते हैं कि शक या नाग जाती हिमाले के उस पाल रहती थी अब तक तिब्थी भी अपनी भाषा को नाग भाषा कहते हैं उनके बाद ही करकोटक, एरावत, अनत, अही, मनिभद्र, अलापत्र, कंबल, अंशतर, धननजय, कालिया, सौफू, दौधिया, काली, तक्तू, धूमल, फाहल, काना इत्यादी नामों से नागों के वंश हुआ करते थे भारत के भिन भिन इलागों में इनका राज्ज था अथरवेद में कुछ नागों के नामों का उल्लेक भी मिलता है जैसे की सुज, प्रदाक, कलमाश, ग्रीब, अलीक, दासी, दुहित, अस्ती, तगात, अमोट और तवस्तू आदी का उल्लेक मिलता है, पुराणों में मद्ध प्रदेश के विद्शा पर शाषन करने वाले नागवंशिय राजाओं में शेशनाग, भोगिनी, सदाचंद्र, धंधर्मा, भूतनंदी, शिशुनंदी या यशनंदियादी का उल्लेक मिलता है पुराणों के नुसार एक समय ऐसा था जबकि नागवंशियों पूरे भारत में शाषन किया करते थे उस समय उन्होंने भारत के बाहर भी कई स्थानों पर अपनी विजय पताकाएं फैराईं थी तक्षक, तनक और तुस्त नागाओं के राजवंशों की लंबी परंपरा रही है इन नागवंशियों में ब्रामण, छत्रिय, आदिस सभी समधाय और प्रांध के लोग थे नागवंशियों ने भारत के कई हिस्सों पर राज़ किया था इसी कारण भारत के शहर और घाउं नाग शब्द पर आधारित हैं मांनेता है कि महाराश्ट्र का नागवंशियों ने ही बसाय था वहां की नदी का नाम, नाग नदी भी नागवंशियों के कारण ही पड़ा नागपुर के पास ही क्राचीन नागर धन नामक एक मैथपूड एत्यासिक नगर है इसके अलावा हिंदी भाशी राज्यों में नागदाह नामक कई शहर और गाउं मिल जाएंगे इन इस्थानों से भी नागों के सम्मंद में कई किवदंतियां जोड़ी हुई है नगा या नागा लेंड को क्यों नागों या नागवंशियों की भूमी माना जा सकता है यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए जिससे की आने वाले ऐसे ही वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं